नमस्कार, मैं नीता देवलिया उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय की ओर से आपका हार्दिक अभिनंदन व स्वागत करती हूँ। आज की योग की कक्षा में मैं नीता देवलिया व मेरे साथ मेरी सहयोगी पूजा पलड़िया रहेंगी। तो आइए योगाभ्यास से पूर्व कुछ नियमों को हम जान लें। योगाभ्यास सुबह खाली पेट ही किया जाए। आप चाहें तो यह अभ्यास सूर्योदय के समय भी कर सकते हैं, परंतु हल्का भोजन लें दिन में या फिर भोजन के पाँच या छः घंटे बाद ही यह अभ्यास करें। योगाभ्यास करते हुए आपके वस्त्र ढीले व सुविधाजनक रहें, इस बात का आपको ध्यान रखना है। जहाँ भी योग का अभ्यास करेंगे वहाँ का वातावरण स्वच्छ हो व खुले हुए स्थान में ही करें। तुरंत बाद स्नान या भोजन ना करें। योगाभ्यास करने के बाद आपको आधे या एक घंटे का समय देना है। तो इन सामान्य नियमों को जानते हुए हम योग का अभ्यास करेंगे। आज की कक्षा में किए जाने वाले आसन पेट के बल लेटकर किए जाने वाले आसन हैं, जिसमें आपकी सीक्वेंस रहेगी। पहला आसन भुजंगासन, शलभासन, धनुरासन व अंतिम आसन मकरासन का रहेगा। पहला अभ्यास भुजंगासन का, जिसे कोबरा पोज भी कहते हैं। इसमें आप देखेंगे आपको दो तरीकों से करवाया जाएगा, अर्ध भुजंगासन व पूर्ण भुजंगासन। तो धीरे धीरे ही आपको अभ्यास को बढ़ाना है, तुरंत एडवांस पोस्चर में आपको नहीं जाना है। दूसरा अभ्यास है आपका शलभासन। शलभासन का अभ्यास भी एक एक पैर से आप करेंगे, उसके बाद ही आपको अभ्यास को दोनों पैर से करना है। धनुरासन का अभ्यास करते हुए भी आपको उसमें दो तरीकों से बताया गया है, अर्ध धनुरासन व हाथ घुमाकर पूर्ण धनुरासन का अभ्यास। तो धीरे धीरे ही इसका अभ्यास आप करेंगे। अंतिम अभ्यास मकरासन का है, जिसमें आप रिलैक्सेशन भी करते हैं। हर एक अभ्यास के बाद आपको रिलैक्सेशन करवाया जाएगा। उस रिलैक्सेशन को आपको अच्छे तरीके से करना है, वह जैसे भी आपको विधि बताई गई है उसी प्रकार से आपको करना है। पेट के बल लेटकर किए जाने वाले आसनों के क्रम में सबसे पहला अभ्यास भुजंगासन का है। पेट के बल किए जाने वाले अभ्यासों में आपकी स्थिति, आपकी पोजीशन इस प्रकार रहती है। माथा ज़मीन पर लगा हुआ, हथेलियां ज़मीन की ओर शरीर से लगी हुई, पंजे आपके ज़मीन से लगे हुए, मिले हुए एक साथ। अभ्यास प्रारंभ करेंगे। धीरे से अपनी ठुड्डी, अपनी चिन को ज़मीन पर लगाएं। सामने की ओर देखते हुए ज़मीन पर रखेंगे। दोनों हाथों की हथेलियों को मोड़ते हुए इस प्रकार से मोड़ें कि आपकी उंगलियां सामने की ओर आए। छाती के पास रखेंगे, छाती के अगल-बगल दोनों हथेलियां, कोहनियां ऊपर की ओर रहेंगी। लंबी गहरी श्वास भरते हुए धीरे से अपनी चिन को ऊपर उठाएं, कंधों को पीछे की ओर पुश करें, छाती को ऊपर की ओर उठाते हुए अधिकतम पीछे की ओर देखने का प्रयास। अंतिम स्थिति में आप सांस छोड़ सकते हैं। भुजंगासन का अभ्यास।
भुजंग के समान अर्थात सांप के समान आपकी आकृति। इसकी अंतिम स्थिति में यदि आपका मेरुदंड लचीला है, अभ्यास दृढ़ है, लंबे समय से आप अभ्यास कर रहे हैं, तो इसकी अंतिम स्थिति पूर्ण भुजंगासन की स्थिति में आप आने के लिए धीरे से पीछे की ओर जाने का प्रयास करेंगे। यथासंभव जितना आप जा सकते हैं। पैरों को मोड़ते हुए घुटनों से सिर के साथ स्पर्श करने का प्रयास। आपकी अंतिम स्थिति भुजंगासन की। ध्यान रहे, जिनका मेरुदंड लचीला हो, जो अभ्यस्त हैं वे ही इसका अभ्यास करें। धीरे से वापस आने के लिए पैरों को सीधा करेंगे। श्वास भरते हुए धीरे से सामने देखेंगे। पुनः श्वास छोड़ते हुए धीरे से नाभि लगाते हुए, छाती का स्पर्श करते हुए, चिन्ह लगाते हुए कोहनियाँ सामान्य स्थिति में लेकर आएंगे। रिलैक्सेशन के लिए दोनों हाथों को अपने चेहरे के आगे की ओर लाते हुए क्रॉस इस प्रकार से करना है कि आप दोनों अपनी भुजाओं को पकड़ सकें। हैंड्स आपके क्रॉस में रहेंगे। रिलैक्सेशन के लिए दोनों हाथों के ऊपर अपना माथा रखें। दोनों पैरों में कंधों के बराबर या उससे थोड़ा और दूरी आप बना सकते हैं। ध्यान रहे पैरों के पंजे बाहर की ओर, भुजंगासन की बाद रिलैक्सेशन की स्थिति। कमर को बिल्कुल ढीला छोड़ें, लंबी गहरी श्वास प्रश्वास करें। आइए इस आसन को करने के लाभ पता करें। कमर दर्द, स्लिप डिस्क की समस्या में यह अभ्यास लाभकारी है। प्रजनन अंगों पर इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। मासिक धर्म, कब्ज आदि की समस्या को दूर करता है। लीवर, किडनी पर भी इसका अच्छा प्रभाव पड़ता है, सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। आइए इसी के साथ साथ इसकी कुछ सावधानियां भी जानें। पेप्टिक अल्सर, हर्निया व हाइपर थायरॉयडिज्म की समस्या में किसी कुशल प्रशिक्षक के मार्गदर्शन में ही यह अभ्यास करना चाहिए। आसनों के क्रम में पेट के बल किए जाने वाले आसन। अगला अभ्यास शलभासन का करेंगे। वापस आएंगे दोनों पैरों को मिलाते हुए, पंजे बाहर की ओर खींचे हुए, हाथों को सामान्य स्थिति में लेकर आएंगे। इस प्रकार से लेकर आएं, दोनों हाथ आपके शरीर के बगल में रहें, हथेलियां जमीन की ओर, ठुड्डी सामने रहेगी, जमीन का स्पर्श करते हुए चेहरा सामने की ओर। शलभासन का अभ्यास एक एक पैर से करेंगे। सबसे पहले दोनों हथेलियों को पलटते हुए, आप चाहें तो मुट्ठी भी बना सकते हैं या हथेलियों के सहारे इन्हें जंघा मूल के पास, थायराइड के पास फिक्स करना है, जिससे आपके पैरों को हल्का सपोर्ट मिले।
अभ्यास के लिए लंबी गहरी श्वास भरते हुए अपने बाएं पैर को अधिकतम सीधा करते हुए ऊपर उठाएं। ध्यान रहे आपका घुटना ना मुड़े। अधिकतम खिंचाव के साथ आप चाहें तो मुट्ठी से या हथेली से अपने पैर को सपोर्ट दे सकते हैं। धीरे से श्वास छोड़ते हुए वापस आएंगे। इसी प्रकार से यह अभ्यास दाएं पैर से करेंगे। श्वास भरते हुए दाएं पैर को खींचते हुए अधिकतम ऊपर की ओर उठाने का प्रयास। अंतिम स्थिति में पैर का पंजा खींचा हुआ, घुटना सीधा। धीरे से वापस आएंगे। लेग स्ट्रेंथनिंग के बाद यदि दोनों पैर आपके मजबूत हो जाएं, आप अभ्यस्त हो जाएं, दोनों पैरों से एक साथ इसका अभ्यास कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें मुट्ठी बना सकते हैं, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा। श्वास भरते हुए दोनों पैरों को ऊपर उठाएंगे, अधिकतम जितना आप उठा सकते हैं। ध्यान रहे जितना भी आप उठाएं आपके घुटने ना मुड़े, घुटने सीधे रहे, पंजे खींचे हुए वापस आएंगे। श्वास छोड़ते हुए धीरे से जैसे गए थे वैसे ही वापस आना है। धीरे से दोनों पैरों को ज़मीन पर रखते हुए हाथों को धीरे से सामान्य स्थिति में बाहर लेकर आएंगे। पुनः रिलैक्सेशन के लिए दोनों हाथों को चेहरे के सामने क्रॉस करते हुए, भुजाओं को पकड़ते हुए माथा रखें। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, पंजे बाहर की ओर रहें, पूरा शरीर बिल्कुल ढीला। यह था शलभासन का अभ्यास। तो आइए शलभासन के लाभों को जानें। यह अभ्यास ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम को उत्तेजित करता है, लोअर बैक व पेल्विक अंग को मजबूत बनाता है, साइटिका स्लिप डिस्क के दर्द में लाभदायक होता है। उदर के अंगों की कार्यक्षमता इस आसन के अभ्यास से सुचारू रूप से बढ़ती है, परंतु कुछ सावधानियां भी हमें ध्यान में रखनी है। दुर्बल हृदय वाले व्यक्तियों को इसका अभ्यास नहीं करना चाहिए। उच्च रक्तचाप, पेप्टिक अल्सर, हर्निया की समस्या में इसका अभ्यास किसी योग गुरु के निर्देशन में ही करें। तो आइए आसनों के क्रम में अगला अभ्यास पेट के बल किए जाने वाले आसनों में धनुरासन का अभ्यास करेंगे। पुनर्स्थिति में वापस आएंगे। पैरों को आपस में मिलाएं, दोनों हाथों को अपने शरीर के बगल में लेकर आएं।
चिन्ह ज़मीन पर रखी हुई, चेहरा सामने की ओर। धनुरासन की स्थिति के लिए सबसे पहले दोनों पैरों को मोड़ना है, घुटनों से मोड़ते हुए सिर की ओर लेकर आएँ। धीरे से दोनों हथेलियों से आप चाहें अपने पैर के पंजे को या दोनों पैर के अंगूठे को पकड़ सकते हैं, जैसे भी आप सुविधाजनक महसूस करें, कंफर्टेबल हो। इस स्थिति में लंबी गहरी श्वास भरते हुए अपने पैरों को ऊपर की ओर खींचें। धीरे से सिर को ऊपर उठाते हुए, छाती को ऊपर उठाते हुए अधिकतम खींचने का प्रयास करना है कि आपकी दोनों थाई ज़मीन से ऊपर रहे। धनुष के समान आपकी आकृति धनुरासन में है। इसी स्थिति में अभ्यस्त होने के बाद यदि आपके मेरुदंड, आपके कंधे लचीले हैं, धीरे से कोहनियाँ मोड़ते हुए, पैरों को और ऊपर खींचते हुए पूर्ण धनुरासन की स्थिति में आ सकते हैं। कोशिश करनी है पैरों को अधिकतम ऊपर की ओर खींचने का। धनुष के समान आपकी आकृति पूर्ण धनुरासन की स्थिति में। धीरे से वापस आने के लिए पुनः पैरों को अपनी ओर खींचते हुए, कोहनियों को घुमाते हुए वापस अर्ध धनुरासन की स्थिति। धीरे से पैरों को नीचे लाते हुए, चिन ज़मीन पर लगाते हुए सामान्य स्थिति में आएँगे। यहीं से रिलैक्स करेंगे। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, ध्यान रहे पंजे बाहर की ओर हो, पैर बिल्कुल ढीले। दोनों हाथों को चेहरे के सामने लाते हुए, क्रॉस करते हुए दोनों आर्म्स को होल्ड करना है। फॉरहेड आपके हाथ के ऊपर, आँखें बंद, पूरी सजगता श्वास प्रश्वास पर, मेरुदंड बिल्कुल ढीला छोड़ दें। आसन के प्रभावों को महसूस करें। वह जो आसन का अभ्यास आपने किया, इनके लाभों की चर्चा करते हैं। यह अभ्यास लीवर व आमाशय की मालिश करता है। इसके अभ्यास से पैनक्रियास व एड्रिनल ग्रंथि पर विशेष प्रभाव पड़ता है। यह आसन कब्जे की समस्या को दूर करता है। प्रजनन तंत्र पर भी इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। मधुमेह, मासिक धर्म की समस्या, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की समस्या में यह आसन लाभप्रद होता है। श्वास संबंधी समस्या में भी यह काफ़ी प्रभावी आसन है। आइए इसी के साथ साथ कुछ सावधानियाँ हमें ध्यान में रखनी है। उच्च रक्तचाप, हृदय संबंधी रोगों में योग प्रशिक्षक के निर्देशन में ही यह अभ्यास करना चाहिए। हर्निया व अल्सर की समस्या में यह अभ्यास नहीं करना चाहिए।
यही धनुरासन के अभ्यास के बाद इनके लाभ सावधानी की चर्चा करते हुए आपने जाना कि यह आसन कितना इम्पोर्टेंट है, इसके साथ साथ क्या क्या सावधानियां हमें रखनी है। तो आइए अंतिम अभ्यास मकरासन का अभ्यास करेंगे, जो पूर्ण रूप से आपकी कमर को रिलैक्स करता है। इन आसन के अभ्यास के बाद आपके कमर पर विशेष रूप से जोर पड़ा होगा, तो कमर को रिलैक्स कराने के लिए मकरासन का अभ्यास। धीरे से स्थिति में वापस आएंगे, दोनों पैरों को आपस में मिलाते हुए, पंजे खींचे हुए, दोनों हाथों को ढीला छोड़ते हुए पीछे की ओर लेकर आएंगे। आपका चिन जमीन पर लगा हुआ। मकरासन के लिए आपके हाथों की विशेष स्थिति, धीरे से ठुड्डी को ऊपर उठाएं, दोनों हाथों को फोल्ड करते हुए कोहनी आपकी ज़मीन पर लगेगी। कलाई आपस में मिलाते हुए, दोनों कलाइयाँ मिलाते हुए चिन को हाथों के बीच में रखना है। दोनों हाथ, हाथों की हथेलियाँ आपके दोनों गालों पर, पैर आपके सीधे, आंखें सहजतापूर्वक बंद रखें। यह आपकी मकरासन की अंतिम स्थिति। यह अभ्यास आपके कमर को बिल्कुल रिलैक्स करता है। यदि आपके पैर रिलैक्स ना हो तो आप इस स्थिति में और रिलैक्स करने के लिए पैरों में दूरी रख सकते हैं। धीरे से पंजे बाहर की ओर रखते हुए इस स्थिति में भी आप इसका अभ्यास कर सकते हैं। अन्यथा प्रॉपर प्रैक्टिस के लिए आप पैरों को मिलाकर रखेंगे। पुनः वापस आएंगे, पैरों को मिलाते हुए, आंखें खोलते हुए धीरे से दोनों हाथों को सामने की ओर लाते हुए रिलैक्स करेंगे। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, हाथों को सामने की ओर लाते हुए क्रॉस करेंगे। अपनी भुजाओं को पकड़ते हुए माथा हाथ के ऊपर, आंखें सहजतापूर्वक बंद। अंतिम अभ्यास मकरासन का हमने किया। यह अभ्यास आप कमर को रिलैक्स कराने के लिए लंबे समय तक कर सकते हैं। जो पीठ के बल नहीं लेट सकते वे इस अभ्यास को कर सकते हैं। यह अभ्यास पेट के बल किए जाने वाले अभ्यासों में है। तो आइए मकरासन के अभ्यास के लाभों को हम जानें। यह अभ्यास श्वास प्रश्वास संबंधी व कमर दर्द की समस्या में लाभकारी होता है। उदर के अंगों को प्रभावित करता है तथा शरीर को शिथिलता प्रदान करता है। इसी के साथ साथ कुछ सावधानी भी इसमें हमें रखनी है। यह अभ्यास रिलैक्सेशन के लिए तो आवश्यक है, परंतु यदि पीठ में या कमर में दर्द की समस्या है तो इस अभ्यास को सावधानी पूर्वक करना चाहिए। यदि मकरासन की स्थिति में कमर में दर्द या असहजता महसूस हो रही हो तो तुरंत वापस आ सकते हैं। यह अभ्यास उस वक्त नहीं करना चाहिए।